नमस्कार मैं हूँ अविशेग और आप देख रहे हैं अवोदै प्लस टाइम्स आईए नज़े डालते हैं कुछ खास ख़बरों पर सुक्रवार सनीवार की दर्वियानी रात में बवीना हाट वाजार इस्थित चाउनी परिशत बवीना की एक दुकान में आग लग जाने से उसमें रखा सब्जी विक्रेता का करीब 40-50 जार रुपए का सामान जलकर राक हो गया बताया जा रहा है कि उक्त दुकान कराय पर लेकर चांदनी राईन बरुकसार राईन पुत्री स्वर्गिय रफिक राईन नवासी नंदनपुरा बवीना सब्जी का ब्यापार कर रही थी सुक्रवार सनीवार की दर्वयानी राध किसी अग्याद दुआरा रात के 12 वजे के बाद सटर के नीचे से आग लगा दी रात करीब दो बजे चांदनी वा रुकसार को आगजनी की जानकारी मिली तो बेदोनों अपने मामा सहीद राइन नवासी कवाली वाजार को लेकर बहां पहुँची पस सभीने बड़ी मसकत के बाद सटर को उपर उठा कर आग को बुझाया इस दोरान 112 पर भी कॉल कर दिया गया था उक्त आगजनी की गटना में प्लास्टिक की क्रेट, हाथ ठेला, कूलर, बलकडी का सामान और सबजियां जलकर राख हो गई पीड़ताओं का 40 से 50 हजार रुपय का नुकसान होना बताया जा रहा है पीड़ताओं ने मौपजे की मांग की है सूचना मिलने पर सनीवार को सुभा, पुलिस, बाचावनी परिसद और स्टेशन हैटकॉर्टर के अधिकारी बाकरमचारियों समेत चावनी परिसद उपाद्ध्यक्ष ईस्वर सिंग ने मौके का मौएना किया नवदे पलस टाइम्स के लिए बवीना से गौरब कुमार की रिपोर्ट